जैसा देखने हैं इसकी उपर त्रंगा लहरा रहा है जो हमारी रास्ता इसमा दो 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 गड़ के के चांग तूट चुगी जोड़ी जोड़ी इंतिवाले हैं यह पत्तर इस पेशन राजस्तान से मनाए गए गए थे नमस्कार मित्रों कैसे हैं आप लोग आप लोग अच्छे होगे जैसा कि मेरी एक सीरी चले गेटरोडा एक्स्प्लोर करने की है इसी सीरीज में आज मैं आप पहुंचा हूँ सती निहाल देई टेंपल कास्टना गेटरोडा में तो इस क्या खासिया थे इस मंदिर की वो भी आप लोग को बताऊंगा क्या हिस्ट्रे इस मंदिर की यह भी बताऊंगा आप लोगो एक्चुली यह जो मंदिर है सालों पुराना है बरसों पुराना है कई सेक्रों साल पुराना है और अभी इसको एक प्रेम का प्रती कहते हैं इसको प्रेम का पति क्यों कहते हैं यही बताऊंगा मैं और आप लोग को डिसक्रिप्शन में यही बताऊंगा कि आप यहां पर कैसे पहुंच सकते हैं और एक भी उतादू यह बेस्ट फोटो सूट लोकेशन है इसके टॉनडा च्छेत्र की जैसा कि मैं देख पा रहा हूं बहुत ही अच्छा टेमपल है और फिस्टोरिकल प्लेस है तो आए आज हम इसको एक्स्ट्वोर करते हैं में तरी महीं निया इंफन वर्स पुराना है। विसका देड्रनोधार क्या हमारे माणिय मंत्री महिस्षारमाजी द्वारा किया। और एक पार्क के रूप में इस पोड़ी आप दिब्लप किया है। और अच्छा एक पित्ति मिना सकी और हिस्ट्री के बारे में जानकाई ले सकी है तो हम विशेस धन्यवाद दिन में स्री महेश शर्मा जी और स्रेंट संग्या जी किया भी जोने ये पुन्य काम किया और धरोहर को अच्छे से सापित पुनस्ता पिक किया तो चलिए चलते हैं अब आप लोग के शामने हैं वह बर्सोत पुराना निहाल देई टेंपल अब इसके पीछे की हिस्ट्री क्या है इस टेंपल बनने की वह मैं आप लोग को आगे इसी वीडियो में बने रहेगा आपको बताऊंगा तो चलिए देखिए हम लोग जैसा देखने हैं इसकी उप पुराना वर्षों साल पुराना सेक्टों साल पुराना टेंपल तो आईए इसके अंदर चलते हैं आप लोग को इसे रिएटेड हिस्ट्री भी बताते हैं तो जेखिए अब मैं आ चुके हम लोग इस राजजी टेंपल के अंदर जो अब बहुत ही ज्यादा बरबाद हो च साल पर राजस्थान के राजा किच्चगड के फुत्र स्री नर्सुल्तान और केशोगड के फुत्र कुमर सिंग यहां पर आये हुए थे शिकार करते करते हैं इसकासना च्छेत्र में यहां पर एक बाग हुआ करता था नो लख्खा बाग इसलिए कहते थे तो कि यहां पर नो लाख पेड थे उस बाग में उसी बाग में यहां की राजकुमारी निहाल देई यहां पर खेल रही थी उनको देख करके नर्सुल्तान आकर्शित हो और आकर्शित हो करके वो जा करके फिर राजा मग से जो यहां के राजा थे उनसे जा करके विवा का प्रस्ताव दिय कि मैं आपकी राजकुमारी से विवाह करना चाहता ह। राजा पशंद नहों करके उनका विवाशंपन कराए। राजकुमार नर्शुल्तान और राजकुमारी निहाल देही का विवाशंपन नहों कराए। पेशोगरता जो राजकुमार था वो भी उनकी पत्नी पर आकर्शित हो गया। तो उसमें नर्शुल्तान को मडर करने की, मत्यूर देने की इक्षा जता ही। और अंदर से प्लानिंग करने लगा कि हम राजकुमार नर्शुल्तान को मरवा देंगी। पर जब राजा नर्शुल्तान को बनमास दे लिया। जब नर्शुल्तान बनमास जाने लगे, तो जो उनकी पत्नी थी, वो भी शाक्त में जाने की जिद्ध करने लगी। परंत वह शाक्त में नहीं ले गए। और परंत यहीं रहो, हम कुछ दिन बाद आकर आकर आपको ले जाएंगे। परंत उनको आने में बहुत देर होती। वह एक धूसे राजे में छोटा सा अपना जॉब करने लगे। तब राजकुमारी जो निहाल देई थी, उनको पत्र लिखत करके उनको सुचित किया, कि आप अगर कीज दग आप नहीं आते हो, तो मैं आपके वियोग में शती हो ज मिल पाया, और जब उस राजकावन पत्र मिला और वह जब तक यहां आते, तब तक वह तीज का दिन आ चुका था, और शती जो निहाल देई थी, वो शती हो जुगी। तब यहां आने पर वह उनके वियोग में और उनके प्रेम के प्रतीक के रूप में रानी शती दी, नि इसका बहुती नश्ट होने के कगार पर है, मैं सरकार से भी सबसे निवेदन करूंगा, आप इसका जिर्नोधार कराएं, वो इस हिस्ट्री को संभाल करें, तो आइए इसको एक्स्प्लोर करते हैं, और तुरा देखते हैं कि कैसा स्ट्रॉक्चर यहां बनाए गया था, तो है, वो राजस्थान की थी, राजस्थान की यह फूरी कारी गई है, देखिए, चारो परफ से तिर्फा अभी नियेट बनाया गया था, यह बीच में स्रामी शती की कृतिमा स्ट्रॉक्री की गई है, वो बहुत पर देखिए, उपर देखिए गुंबत, क्या स्रक्चर पर बनाया गया है, एक बेस पॉटोशूट अगर आप यहां पर आते हैं, तो यहां पर बनाया स्टेख पर ते क्यित्ते अच्छ अच्छछ पोटोशूट का अ सकते हैं आप, यह देखिए, यह देखिए, पोडोशी मतलब आप ने कि बहुती प्राचमिंग धरुगर पर इदर देखिए चालो गुधिए चद्धन से इखने पॉइंट है इधर देखिए कि बाई कि आसे में चालो गभी देख्धिए और यह दिद्धनों का साइट देखिए यह जोड़िश मोस्ति वाल अब गोड मिना पकड़ में और इतनी चोड़ी तो न्हीं दिवाले तक सब्सक्राइब करने के लिए राजा दर सुल्तान के द्वारा देखिए कि अच्छी अच्छी फोटोशूप लोगेशन आपको तब फोटोशूप करा सब्सक्राइब बहुत अच्छे अच्छे देखिए आपको तुदा में घ्रोर बहुते दिखाऊ हुआ यह देखते रही है कि भवे दिवाल है यह देखिए यहां पर गाटन हुआ के तक हुदा इस्ट्रूक्चर है आगा कि अब यह देखिए अभी यह पत्तर है कि इतना भवे स्ट्रूक्चर बनाए गया है कि अपनों लोगों ने पताने लिए कि लेकर पे इसको बर्बाद कर दिया है देखिए लेकिन यह बनाया गया जिस्त्रमें प्रेम का अप्रथी बहुत ही भवे बंदिर है जब यह अभ कितना सुंदर होगा किता फ़्य होगा शबाश है कि सूटिंग है इस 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 में बहुत है अलाम से पत्तर कमजोर हो सकते हैं कल बलकल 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 और ऑगो अधर आप अधर को दिव वाई बहुत बढ़िया नेरा रहा है पही लोकेशन था हाई गाइस मता आजा खतर्माग शुड़ी बढ़िया देख से जाई है थे लोकेशन देख से जाई है यह भाई भाई रास्ता इसमा दो जो जिर्केके चांग तुच सुदी अले माई संद आज़ाई कि देखी है कि उतरने में कितने घषाहई हुती है चाड़ना तो असान होताए मेले पहले कि उतर जाने दीजिय को हमारे को दीब भाई को को लेकिए बेग्या आप शिर्भी देखिए आप लोगेशन निगाला है मजा आजाएगा आप कभी आओगे तेहां बेएडवेंच्रस भी होगा मजा भी बहुत आएगा अब तो बस एक वही बचल हुआ है तो मजा आ रहा है हमको हूप आप लोग को भी मजा आया हुगा अब आपको बहार से पुदेश्मल्स टैंपल का व्यूदे देता हूं अपनी इतने साल हो गया तो भी कितना प्यारा और कूप्शूरत लग रहा है यह स्ट्रक्चर्चर्च इतना खूप्शूरत लग रहा है तो अच्छा खासा फोटो शूट भी करा सकते हैं मतलब फोटो शूट के लिए भी बहुत्त लोकेशन है कोई आप सुटिंग कर रहे हैं आप यूट्यूब के वीडियो ही बना रहे हैं एक प्लेस के रूप में भी इसको यूट कर सकते है इसको आप कर दो प्रियूद कर दो अब बना रहे हैं मतलब एक प्लेस के कई सारे ही हूज है यह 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 कर दो देखिए बच्चे कितने अच्छी कॉमेंटरी कर रहे हैं तो कैसा लगा आप लोग को आज मैंने आप लोग को सती निहाल देई टेमपल लेके आया था जो एक प्रेम का प्रतीक है और इस ग्रेटर नुड़ा का बेस्ट फोटोसूट लोकीशन लिए तो अगर आप लोग ऐसी लोकेशन देखना चाहते हैं मेरे शाद बने रहना चाहते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो लाइक करना भी मत भूलिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट लोकेशन पर तिल देख केर साइनिंग ओफ अंकित कुमार नमस्कार